बच्चों, क्लास सिक्स की साइंस की क्लास में आपका एक बार फिर से स्वागत है बच्चों। और हम पढ़ रहे थे चैप्टर नंबर थ्री, पदार्थों का पृथक्करण। तो बच्चों, पदार्थों का पृथक्करण जो ये चैप्टर है, इसमें हम लोगों ने पृथक्करण करने की विधियों के बारे में अध्ययन किया। तो इसकी विधियां जो हम लोगों ने पढ़ी बच्चों, तो ठोस पदार्थों से ठोस पदार्थों को किस तरीके से अलग करना है ये हम लोगों ने पढ़ लिया, उसकी कौन-कौन सी विधियां हैं जिनसे हम अलग कर सकते हैं। और साथ ही बच्चों, हम लोगों ने ये भी जाना कि जो अघुलनशील ठोस पदार्थ हैं उनको किस तरीके से हम द्रव पदार्थ में से अलग कर सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे कि घुलनशील ठोस पदार्थों को द्रव में से किस तरीके से अलग किया जाता है। तो इसका पहला मेथड है बच्चों वाष्पन विधि। अगर मान लीजिए घुलनशील कोई ठोस पदार्थ है, जैसे कि मान लीजिए चीनी है और नमक है, तो ये पानी में घुल जाते हैं, घुल जाते हैं ना बच्चों, आप लोगों ने देखा होगा, शरबत पिया होगा चीनी वाला, और नमक को भी कई बार आप लोगों ने पानी में घोला होगा और नमक जो है वो पानी में घुल जाता है। तो इसको हम किस तरीके से अलग कर सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों कि जो एक ग्लास लेंगे और उस, उसमें ग्लास या सासपेन समझ लीजिए ले लेंगे जिसमें हम पानी को गर्म कर सके। तो उसमें हमने पानी, उस पानी में आधा चम्मच नमक मिला लिया या एक चम्मच नमक मिलाया और उसे घोला। तो थोड़ी देर बाद नमक क्या होगा, घुल जाएगा। आपको पता है ना, घुल जाएगा, आप घोल के देखिएगा घुल जाएगा नमक। तो जब पानी में नमक घुल जाएगा, अब हमें कोई कह दे कि इसको अलग करना है, तो आप किस विधि से अलग करेंगे और कैसे अलग कर पाएंगे, क्या आप इसे अलग कर सकते हैं? तो हाँ, हम इसे अलग कर सकते हैं और इसके लिए हम वाष्पन विधि का प्रयोग करेंगे। वाष्पन विधि की चर्चा की, की जा चुकी है बच्चों। वाष्पन विधि का मतलब है पानी का या किसी द्रव का वाष्प में बदलना। वाष्प में बदल करके पानी क्या होता है, उड़ जाता है। तो जो ठोस पदार्थ रहेगा वो हमारा अवशेष के रूप में हो जाएगा। तो मान लीजिए जो हमने पानी लिया है जो उसमें नमक मिला हुआ है, उसे हम क्या करेंगे, एक भगोने में या छोटे से बर्तन में जितना हमारा पानी है उसको वो पानी जो है हम लोगों ने रख दिया उबलने के लिए। उबलता जाएगा पानी, उबलता जाएगा। तो इस प्रक्रिया में क्या होगा बच्चों, जो पानी है वो वाष्प के रूप में उबलता जाएगा, बदलता जाएगा और भाप बन के उड़ता जाएगा। अब जब पानी धीरे धीरे करके क्या होगा, कम होता जाएगा, कम होता जाएगा ना, आप देखिएगा पानी जो है धीरे धीरे कम होता जाएगा। जब पानी कम हो जाएगा तब क्या होगा बच्चों कि जब पानी बहुत कम बचेगा, फिर एक ऐसी स्थिति आएगी जब पानी बचेगा ही नहीं और नीचे आपको तली पर जो है वो सफ़ेद सफ़ेद पदार्थ जमा हुआ दिखाई देगा, जो क्या है, बचा हुआ हमारा नमक है जो हमने पानी में घोला था। तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, वाष्पन विधि कहलाती है। तो वाष्पन कौन सा मेथड है या वाष्पन विधि किसे कहा जाता है, तो अब जो घुलनशील ठोस पदार्थ है अगर उसमें घुला हुआ है तो उसको अलग करने के लिए मेथड प्रयोग किया जाता है। और क्या कहलाती है वाष्पन विधि, तो आ, पानी का या किसी द्रव का वाष्प के रूप में परिवर्तित होना वाष्पन कहलाता है। नाम से स्पष्ट है वाष्पन।
वाष्प बन के उड़ जाना, भाप बन के उड़ जाना, यानी पानी का भाप में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाता है? वाष्पन कहलाता है ना। तो वाष्पन की विधि आपको समझ में आ गई होगी बच्चों। और बच्चों यह क्रिया जो है वाष्पीकरण की क्रिया कहलाती है और यह क्रिया हमेशा निरंतर जो है वो प्रत्येक ताप पर चलती रहती है। तो तभी क्या होता है बच्चों, समुद्र से नमक प्राप्त होता है। तो इसी प्रक्रिया के द्वारा समुद्र में से पानी, जो समुद्र का पानी बहुत खारा होता है, नमक हमें कहाँ से मिलता है? तो सारा जितना भी नमक आता है बच्चों समुद्र से ही आता है। तो उसमें वाष्पन की प्रक्रिया के द्वारा ही नमक जो है वो बनता है। तो पानी जो है उसका उड़ता जाता है और बचता क्या है लास्ट में? नमक बनता है। तो आपको समझ में आ गई, समझ में आ गई होगी ये विधि। और अब हम अब हम बच्चों अगली विधि जो है वो है आसवन की विधि। तो इसका एक्सपेरिमेंट भी हम लोग करके देखेंगे और इसके बाद जो है हम देखेंगे कि ये विधि क्या होती है। तो पहले आप समझ लीजिए, एक्सपेरिमेंट बाद में करेंगे। तो आसवन की विधि जो है, तो आसवन की विधि में आप लोगों ने देखा होगा बच्चों, जब आपके घर में अगर पानी बॉयल किया जाता है या पानी उबाला जा रहा है या चाय बन रही है, कोई भी चीज़ जिसमें हम उबालने का काम कर रहे हैं, अगर उसके ऊपर कोई प्लेट ढक दी जाए तो उसमें पानी की कुछ बूंदें आपको दिखाई देती दिखाई देती है ना, देखा होगा ना, जो उसके ढक्कन में जब उसको आप हटाएंगे ढक्कन, उस गरम जो सासपेन है तो उसको हटाएंगे तो उसमें पानी की कुछ बूंदें जो है उसमें दिखाई देंगी। तो ये पानी की बूंदें आती कहाँ से हैं और पानी की बूंदों बूंदें आई कहाँ से और कैसे बनी ना। तो जब हम मान लीजिए कोई चीज़, कोई पदार्थ गर्म कर रहे हैं तो जो पानी है वो धीरे धीरे करके भाप बनता जाता है और भाप बन के उड़ने की कोशिश करता है, लेकिन उसके ऊपर क्या लगा हुआ है? ढक्कन लगा हुआ है। तो और अगर ढक्कन लगा हुआ जिसके कारण वो भाप जो है वो ठंडा हो जाता है ना, अगर प्लेट जो लगी हुई है अगर उसको किसी ठंडे चीज़ के संपर्क में आती है अगर कोई भाप, तो वो क्या हो जाती है? ठंडी होगी। जब भाप ठंडी होगी तो किस में बदलेगी बच्चों? पानी के रूप में या लिक्विड फॉर्म में बदलेगी, द्रव के रूप में बदलेगी। तो वो द्रव जो है जो बनेगा वो बूंदों के रूप में हमें दिखाई देने लगता है। समझ में आ रहा बच्चों? क्या होता है कि जैसे मान लीजिए केतली में पानी रखा ये तो उसको गर्म किया ना, अगर मान लीजिए उसके ऊपर किसी ढक्कन को हमने ढका हुआ है, उस पर अगर हम बर्फ़ रख देते तो वो जो भाप से पानी बनने की प्रक्रिया जो है या द्रव बनने की प्रक्रिया और तेज़ी से होगी और पानी की बूंदें जो हैं वो भाप जो है वो तेज़ी से पानी की बूंदों में बदलता जाएगा और उस उन बूंदों को हम अलग कर सकते हैं। तो यह विधि क्या कहलाती है? आसवन की विधि कहलाती है। इस विधि को क्या कहा जाता है बच्चों? आसवन की विधि कहते हैं। वास्तव में बच्चों इस प्रक्रिया में होता क्या है? तो इस प्रक्रिया में बच्चों वाष्पीकरण होता है, यानी पानी जो है वो भाप बन के उड़ता है। अब इसके बाद एक और इसमें प्रक्रिया होती है जिसे मूल रूप से क्या कहा जाता है? संघनन। संघनन मतलब वाष्पीकरण और संघनन एक दूसरे के अपोजिट हैं। वाष्पीकरण में पानी क्या होता है? वाष्प बन के उड़ता है ना, और संघनन की जो प्रक्रिया होती है उसमें जो वाष्प है या भाप है वो पुनः पानी में बदलती है।
तो ये प्रक्रिया क्या कहलाती है? संघनन। भाप का या वाष्प का पुनः पानी में बदलना क्या कहलाता है? संघनन कहलाता है। और ये पूरी प्रक्रिया, यानी पूरी प्रक्रिया से क्या तात्पर्य, जो पानी उबल रहा था, भाप बना, फिर वो फिर से पानी में बना, कन्वर्ट हो गया, यानी यहाँ पर दो प्रक्रियाएं हो रही हैं, भाप पानी का वाष्प में बदलना और वाष्प का पुनः पानी में बदलना। ये दोनों प्रक्रियाएं जो हैं मिलकर के क्या कहलाती हैं? आसवन कहलाती हैं। आसवन की विधि कहा जाता है। तो इसमें दो विधियां हैं। आसवन विधि जो है वो दो विधियों से मिलकर के बनी है, एक वाष्पीकरण और संघनन, दोनों को मिला दिया जाए तो वो विधि क्या हो गई? आसवन विधि। यानी पानी गर्म होगा, वाष्प बनेगा, फिर से ठंडा हो जाएगा और फिर से पानी के रूप में आएगा, वो प्रक्रिया कहलाती है आसवन। और इस प्रकार जो पानी प्राप्त होता है बच्चों, वो शुद्ध पानी होता है, एकदम शुद्ध पानी होता है, या शुद्ध द्रव प्राप्त करने की ये प्रक्रिया कहलाती है। इस विधि को क्या कहते हैं? आसवन। तो समझ में आ गया आसवन विधि क्या है? वाष्पीकरण और संघनन, इन दोनों को मिला दिया जाए तो आसवन बन जाता है। वाष्पीकरण वाष्प में बदलना, संघनन, संघनन से तात्पर्य बच्चों ठंडा होना, संघनन का तात्पर्य ठंडा होना। जब वाष्प ठंडा होगा तो किसमें बदलेगा? पानी में ही बदलेगा, तो वो फिर से पानी में बदल जाता है और जो पानी प्राप्त होता है वो एकदम शुद्ध पानी होता है। तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? संघनन कहते हैं। और ये दोनों प्रक्रिया मिलकर के, वाष्पीकरण और संघनन की प्रक्रिया मिलकर मिलकर के आसवन की विधि कहलाती है।
जो अब हम पढ़ेंगे हमारी विधि जो है वो है आसवन विधि। इस विधि में हम क्या करते हैं, आपके सभी के घरों में होगी गैस होगा और एक सासपैन में पानी लिया है, ठीक है, आप इसके लिए केतली भी यूज़ कर सकते हैं। तो सासपैन में हमने पानी उबलने के लिए रख दिया है। ये जब पानी उबल रहा है, इसको हमने एक प्लेट से ढक दिया, ठीक, ढक दिया। अब ढकने के बाद आप देखिएगा थोड़ी देर बाद जो है ये जो हमने प्लेट से ढका हुआ है, जो पानी बॉयल हो रहा है, उबल रहा है। और चाहे तो हम इसे जल्दी करने के लिए इसके ऊपर कुछ बर्फ़ के टुकड़े भी रख सकते हैं, एक दो बर्फ़ के टुकड़े रख सकते हैं, तो वो भी देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए बच्चों, ये मैंने बर्फ़ के कुछ टुकड़े लिए हैं जो कि हमने मैंने इसके ऊपर रख दिए हैं और इसके नीचे जो है वो पानी बॉयल हो रहा है। तो थोड़ी देर में क्या होगा, जो इसकी ये प्लेट है ये गर्म हो जाएगी और ये जो ये प्लेट गर्म हो जाएगी तो इसमें से कुछ भाप बन करके जो है, ये देखिए ये बर्फ़ कितनी तेज़ी से इसमें पिघल रही है, लेकिन हमें इसकी ओर ध्यान नहीं देना है, हमें देखना है। ये इसको बर्फ़ को जो है थोड़ी देर के लिए हटा दिया। ये देखिए, ये देखिए बच्चों, ये जब मैंने प्लेट को हटाया तो इस पे मुझे हम लोगों को ये देखना है कि जो ये प्लेट के पास जो है, देखिए ये आपको दिख रही होंगी प्लेट में, यहाँ से देखिए ये बूंदें जो हैं वो गिर रही हैं। ये बूंदें कहाँ से आई दिख रही हैं आपको बच्चों ये बूंदें? ये देखिए यहाँ भाप जम गई है और अक्सर आपने देखा होगा ये एक्सपेरिमेंट ही ये है एक तरह से, इसको सावधानी से कीजिएगा ना, घर में कोई मम्मी हो या इसको देखिए, क्योंकि मैंने इसको चिमटे से पकड़ा हुआ है, तो ये बूंदें जो हैं वो भाप से निकली हुई बूंदें हैं, यानी भाप जो है वो क्या हो रही है, वो ठंडा होकर के ऊपर बर्फ के टुकड़े रखे, इसलिए भाप ठंडी होकर के किसमें बदल जा रही है, पानी की बूंदों में बदल जा रही है। दिख रही हैं आपको बच्चों ये पानी की बूंदें? ये देखिए पानी की बूंदें दिख रही हैं, और ये पानी की बूंदें जो हैं वो हम इकट्ठा कर सकते हैं। ये धीरे धीरे करके टप टप करके जो है ये पानी की बूंदें ये गिर रही हैं। तो इस तरीके से जो है, तो इस प्रकार बच्चों जो भाप है, गर्म भाप जो है वो ठंडी बर्फ़ के उसमें संपर्क में आती है तो क्या होता है, ये भाप जो है वो पानी में कन्वर्ट हो जाती है, यानी पानी की बूंदों में बन जाती है। तो भाप के द्रव में परिवर्तन होने की प्रक्रिया, ये देखिए दिख रहा होगा आपको बच्चों, ये पानी की बूंदें गिर रही हैं, दिख दिख रही है ना, और ये पानी की बूंदें भी दिख रही हैं। तो भाप के द्रव में परिवर्तित होने की क्रिया को क्या कहा जाता है बच्चों, संघनन कहते हैं। और यहीं पर बच्चों समझिए वाष्पन की क्रिया। वाष्पन की क्रिया क्या है, तो किसी द्रव का वाष्प में परिवर्तित होना वाष्पन कहलाता है। यहाँ देखिए बच्चों, पानी हमारा ज़्यादा था, पानी उबलने के लिए ज़्यादा रखा गया था, धीरे धीरे करके यहाँ पर देखिए आपको भाप दिख रही होगी, ऐसे यहाँ पर उठती हुई दिख रही होगी भाप। तो ये भाप जो उठ रही है ये क्या कहलाती है, भाप उठने के कारण जो है वो इसका मतलब क्या हो रहा है कि द्रव जो है यानी लिक्विड जो है हमारा वो कम होता जा रहा है और भाप के थ्रू जो है या भाप में परिवर्तित हो जा रहा है। यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, वाष्पीय वाष्पन कहलाती है और इसे वाष्पीकरण कहा जाता है। किसी द्रव का वाष्प में परिवर्तित होना वाष्पन कहलाता है बच्चों, और यह क्या यह क्रिया क्या कहलाती है, वाष्पीकरण कहलाती है।
तो ये दो विधियाँ हो गई, आसवन की विधि हम लोगों ने बच्चों पढ़ ली और वाष्पीकरण भी पढ़ लिया हम लोगों ने ना। तो अब हम एक नई विधि पढ़ेंगे और इसमें क्या होता है, इस विधि को कहा जाता है क्रिस्टलीकरण। क्या कहते हैं बच्चों, क्रिस्टलीकरण। तो क्रिस्टलीकरण में, क्रिस्टलाइजेशन में जो है वो क्या होता है, अगर मान लीजिए हमने एक बीकर लिया, ठीक है, उसको पानी से भर लिया। अब पानी से हमने उस बीकर को भरा है और उसमें आप लोगों ने फिटकरी देखी होगी, आपके घरों में होगी ना फिटकरी, पानी को साफ करने के लिए कुछ कुछ लोग ऐसे फिटकरी को घुमा देते हैं पानी में। तो वही फिटकरी जो फिटकरी को जो है हमने लिया और उसको पानी में घोला, घोलते गए घोलते गए घोलते गए जब तक कि पानी में फिटकरी जो है वो घुलना बंद ना हो जाए, ठीक। अब एक ऐसी स्थिति आएगी कि हम उसमें और भी फिटकरी डालेंगे मगर वो घुलेगी नहीं। अब ऐसे विलयन जिसमें और कुछ नहीं घोला जा सकता है उसको क्या कहा जाएगा, संतृप्त विलयन। जैसे संतृप्त नहीं, जैसे अगर हम खाना खाते जा रहे हैं खाते जा रहे खाते जा रहे हैं और एक ऐसी कंडीशन आएगी कि हम खाना बिल्कुल नहीं खा पाएंगे कि हाँ अब हमारा पेट भर गया है, यानी हम संतृप्त हो गए हैं। तो ऐसी कंडीशन क्या कहलाती है, जब संतृप्त हो जाते हैं हम या जब चीनी या फिटकरी जो है लिक्विड पदार्थ में घुलना बंद कर देती है तो ऐसी स्थिति कहलाती है संतृप्तता की स्थिति, और ऐसे विलयन क्या कहलाते हैं, संतृप्त विलयन कहलाते हैं। संतृप्त विलयन जो है आपको समझ में आ गया होगा किन्हें कहा जाता है। अब हम क्या करेंगे बच्चों, क्या इसमें हम और कुछ घोल सकते हैं? जब एकदम स्थिति ऐसी आ गई कि अब उसमें कुछ घुल नहीं सकता है, तब हम उसमें क्या कुछ और चीज़ें घोल सकते हैं, या इसी पदार्थ को या फिटकरी को, या मान लीजिए चीनी है, नमक है, तो क्या हम उसे और उस घोल में घोल सकते हैं? जब एक स्थिति के बाद घुलना बंद हो जाते हैं, क्या कोई ऐसी कंडीशन हो सकती है? तो सोचिए बच्चों, तो एक ऐसी परिस्थिति हो सकती है अगर हम इस घोल को गर्म कर दें, यानी अगर हम जो ये जो हमारा घोल बना है, चाहे वो फिटकरी का हो, चाहे वो चीनी का हो, चाहे वो नमक का हो, जो कि संतृप्त हो चुका है, हमारा संतृप्त विलयन बन गया है। अगर हम इसे गर्म करते हैं बच्चों तो क्या होगा कि उसमें जल में उस पदार्थ की विलेयता क्या होगी, बढ़ जाएगी। यानी हम उसमें अगर जैसे मान लीजिए फिटकरी लिए तो उसमें हम जब ग-, पानी गर्म कर दिया तो उसमें थोड़ी सी फिटकरी और डालेंगे तो देखेंगे कि वो घुल जाएगी। इसी तरह चीनी भी अगर चीनी का संतृप्त विलयन है उसमें हमने एक चम्मच या आधी चम्मच चीनी और डाला तो देखा अरे ये तो घुल गई। यानी क्या हुआ कि फिटकरी, पानी, नमक कुछ भी जो है अगर हमने पानी को गर्म किया है तो उसकी विलेयता जो है वो बढ़ जा रही है। तो गर्म करने पर उसकी विलेयता बढ़ गई। अगर मान लीजिए बच्चों क्रिस्टलीकरण की मेथड की हम बात कर रहे हैं तो फिटकरी को हमने घोला, थोड़ा गर्म किया तो और घुल गई। फिर इसके बाद क्या करेंगे, इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जब ठंडा होने के लिए रखेंगे तब क्या होगा बच्चों कि जो फिटकरी के शुद्ध क्रिस्टल जो होंगे वो अपने आप जो है जम जाएंगे या जमे हुए प्राप्त होंगे। तो यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, क्रिस्टलीकरण की प्रक्रिया कहलाती है। तो इस प्रकार बच्चों फिटकरी के शुद्ध क्रिस्टल जो प्राप्त करने की प्रक्रिया है वो क्या कहलाएगी, क्रिस्टलीकरण। तो हमने इस प्रक्रिया में क्या किया, सबसे पहले पानी लिया, उसमें फिटकरी को घोला, फिर हल्का सा गर्म किया। कब तक घोला, जब तक फिटकरी घुलना बंद नहीं हो जाती। फिर हमने उसको और गर्म किया और और गर्म करने के बाद हमने क्या देखा कि उसमें फिटकरी और अगर हम डाल रहे हैं तो भी घुल जा रही है। तो जो संतृप्त विलयन है उसमें और ज़्यादा हमने इसको घोला और उसके बाद क्या किया बच्चों कि उस जो हमारा विलयन है जिसमें हमने फिटकरी को और घोल लिया है उसको ठंडा होने के लिए रखा। ठंडा होने के लिए जब रखा तो देखेंगे हम कि जो फिटकरी के शुद्ध क्रिस्टल हैं वो हमें मिल जाएंगे ना, नीचे बैठे हुए दिखेंगे, जमने लगेंगे ठंडा करने पर। तो यह प्रक्रिया क्या कहलाएगी, क्रिस्टलीकरण कहलाती है। समझ में आ गया बच्चों? तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। आज हम लोगों ने सीखा वाष्पीकरण की विधि क्या है, आसवन विधि क्या है और क्रिस्टलीकरण की विधि क्या है। तो और किस प्रकार से हम लोगों ने घुलनशील ठोस पदार्थों को द्रव में से अलग किया या कर सकते हैं, तो इन मेथड के बारे में हम लोगों ने चर्चा की आज। और बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिए और साथ ही बेल आइकन भी दबाइएगा ताकि आपको नए वीडियोस की लिंक का नोटिफिकेशन मिलता रहे बच्चों। और ये वीडियो क्लासेस जो हैं एकदम निःशुल्क हैं, आप भी इसका लाभ लीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करके उनको भी इसका लाभ लेने के लिए प्रेरित कीजिए। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो क्लास में। नमस्ते।